लो फ्रेंड्स वेलकम कुए एसवा एजूकेशन फार्मिशन चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों यहां पर देखेंगे डिये रेट्स टेवल 2024 कर्मिचारियों के लिए आ गई बड़ी खुशखवरी यहां देखे नया डिये चार्ड हमारे देश में अब महंगाई हर दिन बहुत ही तेजी के साथ बढ़ रही है ऐसे में सभी नागरीकों का जो बजट है उस पर जो है काफी ज़्यादा असर पड़ता है लेकिन महंगाई भत्ते का सबसे ज़्यादा असर सरकारी कर्मिचारियों पर पड़ता है इसलिए इसके वारे में केंद्री कर्मचारी नई जानकारी जानना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेश करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन उनको टाइम टू टाइम मिलती रहे यहां आपको हम बता दे कि केंद्र सरकार ने 31 जुलाई 2023 को महंगा भत्ते को सरकार द्वारा दो बार लागू किया जाएगा लेकिन महंगाई भत्ते को बढ़ाने के लिए बहुत सी चीजों को ध्यान में रखना होता है और इसके पस्चात ही इसे लागू किया जाता है आज के इस आर्टिकल्स में हम आपको डिये रिट स्टेवल के बारे मे पूरी जानकारी देने वाले हैं जो आपके लिए काफी जादा उपयोगी हो सकती है निव डिये रिट स्टेवल 2024 महंगाई भत्ते को लेकर के केंदरी कर्मिचारियों के बीच में बहुत सी बाते की जा रही है बता दे चले की सरकार द्वारा अभी तक नवीनतम महंगाई बत्ते के बारे में कोई भी नया अपडेट अधिकारी तोर पर जारी नहीं किया गया है वैसे कुछ मेडिया रिपोर्टर्स के द्वारा यह कहा जा रहा है कि देश की सरकार बहुत जल्द महंगाई भत्ते पर लागू करने की घोशड़ा करने वाली है और ऐसे में सबसे मह पता है हलां कि ऐसी खबरे भी सुनने में आ रही है कि साल 2024 के लिए सरकार महंगाई भत्ते को 50% से भी ज़्यादा कर सकती है यदि ऐसा हो जाता है तो तब सरकारी कर्मचारियों की सैलरी में और पेंसन में बहुत ही सामदार ब्रिधी हो जाएगी यच आर दोबारा से होगा रिवाईज और वैसे सरकारी कर्मचारियों के लिए नया महंगाई भत्ता काफी बड़ी खुस्खबरी है और यहां सबसे बड़ी बात यह है कि यदि महंगाई भत्ते में 50% से ज़्यादा की बढ़ुत्री कर दी जाती है तो इसके पसाथ फिर यच आर को भी दोबारा रिवाईज किया जाएगा और इसको लेकर के बहुत सी खवरे सुनने में आ रही हैं सबसे गौर करने वाली बात यह है कि अगर नवीन तम महंगाई भत्ता 50% की दर से बढ़ा दिया गया तो तब जो सरकारी कर्मचारी हैं उन्हें काफी बड़ा फ अधिकारी तोर पर जब सरकार द्वारा एलान किया जाएगा तभी कुछ हस्परिष्ट हो पाएगा महंगाई भत्ते के कारण बेतन पर असर साल 2024 में आखरी बार महंगाई भत्ता सरकार ने लागू किया था आपको जानकारी के लिए बता दे कि तब से अब तक 46% की महंगा सरकाई दर की राहत केंद्र कर्मचारियों को सैलरी दी जाए रही है और ऐसे में जब महंगाई भत्ते को 50% कर दिया जाएगा तो तब सभी सरकारी कर्मचारियों के बेतन में काफी ज्यादा ब्रिधी देखने को हमें मिल सकती है महंगाई भत्त कब लागू होगा फिलाल महंगाई भत्ते को लेकर बहुत से खबरे तो आ रही है लेकिन हम आपको बता दे कि अभी सरकार ने इसको लेकर के कुछ भी घोशड़ा नहीं किया है जहां जानकारी के लिए आपको बता दे कि महंगाई भत्ते को बढ़ाने को ल होगा फिर नहीं इसके बारे में अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता है आपको हम जानकारी के लिए बता दे कि जो पिछला महंगाई भत्ता था वह जुलाई के महीने में जारी हुआ था और इस प्रकार से अब दस महीने पूरे होने वाले हैं तो यह कहा जा सकता है कि अफसिग रही किंद्र सरकार महाई भत्ते को लेकर के कोई सकारात्मक जो गोष्डा करने वाली है मेडिया का दावा बढ़ेगा और महाई भत्ता भी यह हम आपको यह जानकारी देने चाहते हैं कि मेडिया रिपोर्टर्स के अमसार ऐसा दावा किया जा रहा है कि मंगाई बत्ता बढ़ने वाला है अब जो है मंगाई बत्ता 50% से भी जाता किया जाएगा या फिर नहीं क्योंकि इसके बारे में साब तोर पर तभी जानकारी हो पाएगी जब सरकार द्वारा इ अधिकारी बेवसाइड और सोचल मेडिया हैंडल्स पर नजर बना करके रखे दरसल इसको लेकर के सबसे पहले जानकारी अधिकारी बेवसाइड पर यहां पर हम आपको प्रवाइड करेंगे थैंक्स फर वाचिंग गाड़ बेशिए